खबर गोंडा से है, जहां गोंडा जिले में घाघरा नदी के घटते जलस्तर के कारण अब घाघरा नदी का तांडव भी देखने को मिल रहा है। जहां आज दोपहर घाघरा नदी के तेज कटान के चलते नवाबगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत साकीपुर चहलवा गांव में अनंत राम यादव, राम भवन और सोना देवी का मकान देखते ही देखते घाघरा नदी में समा गया। घाघरा नदी में दोनों मकानों के कटान का लाइव वीडियो भी सामने आया है, जिसमें देखते ही देखते पूरा मकान घाघरा नदी में चला गया है। लाइव वीडियो देखने के बाद अंदाजा लगाया जा सकता है कि नदी के घटते जलस्तर के कारण किस तरीके से लगातार घाघरा नदी अपना तांडव रूप दिखाते हुए तटीय इलाकों में तेजी से कटान कर रही है। फिलहाल सूचना पाकर मौके पर तरबगंज एसडीएम विशाल कुमार राजस्व अधिकारियों के साथ मौके पर पहुंचे हैं और पूरे मामले की रिपोर्ट बनाकर गोंडा जिला प्रशासन को भेजने में जुटे हैं। बीते छह दिन से लगातार घाघरा नदी साकीपुर के चहलवा गांव में तेजी से कटान कर रही थी। नदी में घर के समाये जाने की डर से लोग अपने मकान को खाली कर दिए थे और सुरक्षित स्थानों पर रहने को चले गए थे। साथ ही कटान की जद में आए मकान को तोड़कर ईंट निकाल रहे थे।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.